तो keyword planner को access करने के लिए आपके पास होना चाहिए एक Google Ads का account उस Google Ads account में आपकी billing details अगर complete होंगी तभी आप Google Ads keyword planner का full use कर पाएंगे यानि कि आपको full version उसका मिलेगा दोस्तो keyword planner में जाने के लिए आप screen पे ये tools and settings की button पे click करेंगे इसके बाद आप यहाँ पे keyword planner पे click करेंगे और इस तरीके से आपके सामने जो है keyword planner खुल जाता है दोस्तों यहाँ पे आपको दो section देखने को मिलेंगे discover new keywords and get search volume and forecast आपको यहाँ पे click करना है discover new keywords पे इसके बाद दोस्तों हमें एक sample keyword लिख लेते हैं यहाँ पे हमने लिखा है anti glare screen for laptop और जैसे हम कॉमा लगाएंगे तो यह ऐसे keyword enter हो जाएगा कॉमा लगा के आपको space लगना है अगर आप और भी keywords का research करना चाहते हैं या और भी ideas लेना चाहते हैं तो आपके मन में जो भी website के इसाब से keywords देखने हैं तो Google जो है आपकी website को check करके जो जो keywords आपके लिए applicable नहीं उनको वहाँ पे से वह पहले ही हटा देगा यानि की मानली जी अगर आपने normal keyword search किया आपको 1000 ideas मिले अगर आप इसमें अपना URL डाल देंगे तो आपकी website से related ही ideas आपको मिलेंगे तो हो सकता है वो शायद 500 ideas ही आपको मिले पर मैं इस चीज को इस stage पर recommend नहीं करूंगा आप जो है free keyword ideas पर जाए यानि की फिलाल कोई filter ना लगाए तो हम यहाँ पे get result की button दबाते हैं अब दोस्तों मैं आपको इस पूरी screen को एक पर अच्छे से समझा देता हूं कि आप लोग यहाँ पर क्या-क्या देख पा रहे हैं तो यहाँ पर keywords है यह keyword है जो आपने सर्च किया है जिससे related आप ideas ढूनना चाह रहे हैं यहाँ पर तो तो country लिखा हुए और इस country को आप चेंज भी कर सकते हैं यारे कि किस country की हिसाप से आप यह analysis करना चाहते हैं इसके लावा यहां पर language लिखा हुआ यानि कि किस language में आपको एक कीवर्ड रिसर्च करना आप इस लेंग्वेज को भी चेंज कर सकते हैं यहां से इसके लावा दूस्तों यहां पर आता Google या Google and search partners यानि कि आपको Google पे किये हुए search के बारे में कीवर्ड करना या Google के अलावा जिससे Google की partnership है उन पर किये गए search के बारे में आपको keyword analysis करना है तो हम यहां पर recommend करेंगे कि आप Google पर किये गए search के ऊपर ही analysis करें अपना क्योंकि search partners का कोई guarantee नहीं कि उनका data कितना accurate होगा इसके लावा दोस्तों आप करना पर duration देख सकते हैं duration में आपके पास काफी option आता है कि कितने समय की बीच में आपको किये गए search की ऊपर analysis करना है या research या ideas लेना है तो यह फिलाल बता रहा है last 12 months याने की आज की तारिक से लेकर पिछले 12 महीने तक का आप इसको last 24 months भी कर सकते लास्ट मंथ भी कर सकते या कस्टम भी कर सकते यह डिपेंड करता है कि आपका जो business है वह कैसा है उसमें yearly fluctuations आते हैं या monthly fluctuations आते हैं या quarterly या half yearly fluctuations आते हैं अगर ज्यादा ही frequent fluctuations आते हैं तो आपको जो आपको लगता है कि आपके साब के keywords आपको यहां पर मिल गए हैं तो आप उनको download कर सकते यहां पर दोस्तों आप देख सकते broaden your search यहां पर Google आपको बता रहा है कि आप अपने keywords को और expand करना चाहते हैं और जादे analysis करने के लिए उसने कुछ आपको suggest कि हुए जैसे anti-glare screen, laptop यह screen for laptop, computer monitor accessories, anti-glare screen for macbook, anti-glare screen for tablet इस तरीके से अगर आप और broaden करना चाहते हैं और wide जाना चाहते हैं तो आपको इसमें जो related लग रहा है आप उसको plus कर देंगे तो आपका जो नीचे का analysis यह जो result यह जो ideas आए वो जो है और बढ़ जाएंगे अब दोस्तों आप इस graph को देख सकते हैं यह जो आपकी keyword के बारे में बता रहा है कि month wise पूरे पिछले साल में यह किस तरीके से इसमें fluctuations आए हैं तो overall हम देख सकते हैं कि कोई खास जादा fluctuations नहीं आए एक average demand जो है पूरा time बनी हुई है दोस्तों इस graph को भी आप चेंज करके देख सकते हैं यहाँ पे चार्ट की बटन आपको देखने को मिलेगी इस चार्ट की बटन पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपके पास यहाँ दो option और भी आते हैं टोटल तीन option ने सर्च वाल्यूम आपने देख लिया आप breakdown by platform कर सकते जिसमें आपको devices के बारे में देखने को मिलेगा मैं यहाँ पे इसको क्लिक कर देता हूँ अब दोस्तों आप देख सकते कि कौन से डिवाइस से जादा सर्च किये गए हैं तो जैसा कि यह बता रहा है ब्लू कलर ब्लू कलर यानि की मोबाइल से 63% सर्च किये गए हैं ठीक ह तो इससे आपको device के बारे में भी पता चल सकता है कौन से device को आपको target करना है कौन से device को आपको जो है avoid करना है फिर से हम इस button को दवाएंगे आपकी पास यहाँ पर तीसरा option आता है breakdown by location इसमें एक ही country selected है इसलिए इस तरीकी से बता रहा है अगर आपको इसका अच्छा view दे देख रहे हैं blue color यानि की इंडिया में 36% United States में 20% United Kingdom में 8.9% यह आप यहाँ ग्राफ से भी देख सकते हैं तो देखा दोस्तों कितने सुन्दर तरीके सा आप जो है device wise location wise और month wise अपने keyword की demand को देख सकते हैं इसके लावा दोस्तों हम यहाँ नीचे आते हैं यहाँ पर आपन साथ में लिखे हुए है और उससे related data जो है आपको यहाँ सामने लिखा हुआ दिख रहा है अब इसको थोड़ा ध्यान से समझ लेते हैं सबसे पहले आपको यहाँ फिल्टर वाला option मिलता है फिल्टर में आपको कई option मिलते है अगर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो सबसे काम का option जो आता है वह कीवर्ड यानि कि अगर आपको कोई particular keyword ही चाहिए जैसे कि कोई आपको ऐसे ही keyword चाहिए जिसमें what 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 का use हो तो मैं यहाँ पर करूँगा contents what यहाँ value में लिख देंगा what what और जब आप search करेंगे इसको apply कर देंगे तो सिर्फ वही keywords आपको दिखेंगे जिसमें what लिखा है अगर आप जानना चाहते हैं कि सिर्फ आपको वही keywords चाहिए जिसमें prices लिखा है क्योंकि prices वाले keywords यानि की सामने वाला ढूंड रहा है तो अगर हम यहाँ पर लिखेंगे contents prices और मैं इसको apply करूंगा तो जितने भी keywords जिसमें price लिखा है या prices लिखा है वह आपको दिख जाएंगे चलिए मैं आपको करके बताता हूं यह मैंने apply किया और यह बता रहा है कि कोई भी ऐसे keyword नहीं जिसमें जिसमें लोगों ने price लिक तो मैं यहां पर लिखता हूं Dell अब सिर्फ वही keywords बताएगा जिस keyword में Dell company के नाम का भी यूज किया गया हूं तो मैं इसको apply करता हूं तो आप देख सकते कि अब जितने भी keywords आ रहा है उस सम्में Dell लिखा है Dell anti-layer screen, Dell anti-layer laptop, Dell anti-layer screen laptop, Dell anti-layer इस तरीके से आप किसी particular शब्द को देखना चाहते हैं उस keyword में या किसी particular शब्द को avoid करना चाहते है उस keyword से तो वह आप यह filter का use करके बहुत आसानी से कर सकते हैं अब मैं इस filter को यहां से हटा देता हूं अब आप देख सकते हैं यहां पर जो columns दिये गए उसको हम समझ लेते हैं सबसे पहले आपका keyword आएगा जो आपने search किया है उसके बारे में बताया जाएगा कि उसका monthly कितना search होता है पिछले तीन महिने में क्या-क्या changes आया पिछले स ज्यादा कितने रुपे देने पड़ सकते हैं कम से कम कितने रुपे देने पड़ सकते हैं इस particular keyword के लिए तो जैसे कि हम देख सकते हैं anti glare screen laptop को अगर आपको सबसे टॉप पे दिखाना है तो ज्यादा आपके 46 रुपे लग सकते हैं और कम से कम आपके 1.5 रुपे लग सकते ह आपको बता रहा है कि यह keyword आपके account में use किया जा रहा है कि नहीं फिलाल या नहीं किया जा रहा है इसके साथ दोस्तों आप इसको scroll करके नीचे आएंगे तो सबसे नीचे आने के बाद आपको यह show number of rows देखेगा आप इसमें एक बार में कितनी rows देखना चाहते हैं 10, 30 या 500 ठीके इस तरीके से आप select कर सकते हैं दोस्तों एक और बहुत काम की चीज में आपको बताना चाहूंगा कि अगर आप अपने keywords को एक group में देखना चाहते हैं मतलब similarities के आप से देखना चाहते हैं ताकि आप उनके लिए एक proper ad group बना पाएं search में और जिससे आपको high ad relevance और high quality rank मिलती है जिससे आपके ad जो है cost कम पढ़ती है और अच्छा perform करते हैं तो उससे करने के लिए आप यहां पर देख सकते हैं कि यहां पे keyword view की button आरे है keyword view की button को जब आप दवाएंगे तो इसमें दूसरा option आता है grouped view जब हम grouped view में दवाएंगे तब आप देख पाएंगे कि यहां पर जो है सभी keywords जो है group में आ रहा है filter laptop filter laptop में सभी keywords में filter word use होगा देखिए anti-glare filter for laptop matte screen filter for laptop laptop glare filter ठीक है मैं वापस इसको close कर देता हूं जैसे आप देख सकते है best anti यानि कि इसमें best anti के इसाप से इसको group किया गया है तो अगर मै इसको खोलता हूं तो आप देख सकते best anti-glare protector for laptop best anti-glare screen for laptop best anti-glare laptop इस तरीके से आप दोस्तों इस filter का use कर सकते यानि कि इस view का use कर सकते एक proper ad group बनाने के लिए ताकि आपके ad आपके ad group और keywords में काफी जादा relevance रहे और आपको जो है अच्छी ad rank मिले जिससे आपकी ad cost कम भी refined keywords में जब आप expand करेंगे तो यह आपको बहुत सारे और भी options देता है अगर आप किसी category wise, brand wise, non brand wise कि अपने keywords को देखना चाहते हैं तो वो options आपको यहाँ पर मिलते हैं जैसे कि अगर मैं चाहता हूं कि मेरे को केवल जो है Apple के Apple company से related ही keywords देखने तो मैंने जब यहाँ पे Apple प आपको देखने को मिलेंगे यह बहुत ही फायदे महुंद हो सकते हैं अगर आपको product wise कोई keyword या कोई search ad चलाना है तो ऐसे ही आप जो other brands के बारे में देख सकते हैं और नीचे जो है size वगेरा के बारे में देख सकते हैं दोस्तों यह categories जो है आपके keywords related अगर applicable होंगी तो ही वह यहाँ पर visible होंगी और अगर visible होंगी तो आप उनका use कर सकते हैं इसके लावा उपर टिक करके आप जो है non branded keywords को भी देख सकते हैं finally दोस्तों यह जब सारा ताम जाम हो जाए तो आप यहाँ ऊपर जाके download keyword ideas की बटन दवाएंगे तो यहाँ पर आपको option मिलता है csv file या google sheet file क्या आप इस तरीके से अपने जो keywords हो हटा सकते हैं download कर सकते हैं और उनको बापस excel sheet में filter करके optimize करके उनको google ads में जाके use कर सकते हैं इसके लावा दोस्तों इस वीडियो में आपको कोई doubt है तो आप comment section में डाल सकते हैं आपको google ads ये facebook ads related services की जरूरत है तो भी आप मुझे contact कर सकते स्क्रीन पर दिये गए नंबर आशा करता हूं दोस्तों आपको इस वीडियो में काफी अच्छे से समझ में आया होगा कि google keyword planner को कितना detail में use किया जा सकता है